हलो अब्रिवान वेलकम बैक टो कोरिक जोन आई होब आप सब अच्छे हैं अभी रिसेंटली मैंने दो-तीन दिन पहले एक वीडियो डाला था ड्रिफट के बारे में उसमें कुछ इंफर्मेशन और थी जो मैं आपको इंक्लूड नहीं कर पाया उसमें क्यूंकि सारी चीजे एक ही वीडियो में अगर बता दो तो बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है और आपने अपने अक्वेरियम में ड्रिफट लगाई है तो आपने हमेशा नोटिस कियोगा कि उससे पानी पीला हो जाता है और कुछ लोग उसके लिए वेरियस तरीके यूस करते हैं उसको खटम क तो उसी से रिलेड़ेड़ में आपको कुछ इंफरमेशन देंगा कि टैनिन के अचली फाइदे क्या है और उसको अगर आप अपने अक्वेरियम से ना हटाए तो क्या-क्या बेनिफिट होते हैं और अगर हटाना भी चाहे तो क्या तरीके हैं सही तरीके क्योंकि कुछ लो मौन ब्लांटेड है उसमें भी लगा हुआ है तो डिफुट से जैसा कि मैंने पितले वीडियो में बता चुका हूँ डिफुट के बारे में कि एक जान है उसको देख के उसको लगा कि आपना एक्वेस के बहुत ही खुबसूरत कर सकते हो बहुत अच्छा लगता है एक ना आप जब पानी में लगाते हो तो धीरे धीरे वो पानी में रिलीज करता है यह एक शौट पीरिड ओटाइम के लिए हमेशा नहीं होगा कुछ महीने कभी कबार एक दो महीने लग जाते है एक नाचरल प्रोसेस है तो धीरे धीरे लगडी जो है अपना जो टैनिन है वो पा ब्राउनिश यलोईश टाइप का है पानी लेकिन मेरे बागे एक्वेरियम में बिल्कुल भी टैनिक नहीं है इसमें भी नहीं है और मेरा यह एक्वेरियम इसमें नहीं इसमें नहीं इसका रीजन यही है कि इनकी टीनों लकडिया जो है इन सब टैंक से मैंने यूज करी है अपने एक्वेरियम में एक साल से यूज़ कर रहा था और जो इस एक्वेरियम में मैंने लगाई है वो नई है और प्लस ये मेरी DIY थी अगर आपने low tech का वीडियो ना देखा हो तो उसे भी description में मैं attach कर दूँँगा प्लीज उसको भी check out करें आप देखेंगे कि इसना easy setup है जल्दी इसकी update भी दूँगा मैं तो खेर back to the topic ये जो tenon है ये जरूरी नहीं है कि हर wood से निकले भी कुछी तरह की कुछ variety की woods होती है driftwood जिन से ये tenon release होता है और अगर आपके aquarium में tenon release हो रहा है आपका पानी पीला हो रहा है तो उसका एक simple solution है उसको खतम करने का आप जो weekly water change कर रहे है specially new setup है क्योंकि mostly new setup में लोग लगड़ी लगाते है या पुराने में भी बात में अगर add कर रहा हो तो आप जो new setup में weekly दो बार water change करते हो और पुराना setup हो तो weekly एक बार तो करते ही करते हो करना चाहिए तो उसी procedure पर दहें और धीरे धीरे टैन एक natural process है धीरे धीरे release होगा और अपने आप release होना बंध हो जाएगा ठीक है उसके लिए कोई special चीज ना यूज़ करें जैसे लोग bleach यूज़ करते हैं थोड़ा सा जो यलोईश होता है या जैसे आप इसमें देखें यह अचीव करना चाहते हैं उसके लिए लोग ऐलमंड लीव्स जालते हैं या फिर ड्रिप फूट जालते हैं या फिर लीव्स को बॉइल करते हैं बहुत से natural तरीके होते हैं के लिए लोग अचीव करते हैं और कुछ लोगों को यह बिल्कुल बसंद नहीं होता है मैंने देखा है मेरे पास भी लोगों के बहुत से कमेंट्स आये हैं उन्होंने बोला कि द्रिफोट के यह कैसे अटाएं तो इसी वजह से मैं चाहरा था कि मैं इस टॉपिक पे एक इजल फिश है और और भी साउथ अमेरिकन फिश जैसे की आप देखें यह मेरे पास जर्मन राम्स हैं तो इन सब फिशे के लिए यह बहुत ही सूटबल इन्वाइरमेंट होता है और अगर कुछ आप लोगोंने बहुत से वीडियो देखे होंगे लोग बेटा की ब्रीडि में लोग एक अलमंड लीव डाल देते हैं उसका रीजन यही है यह सबसे इंपॉर्टन चीज है कि जो वुड है या फिर यह अलमंड लीव बगएरा हो गई इनकी यह जो है पानी के पीच को लोवर करती है तो पानी का पीच आपका अगर लोवर होता है तो यह आपके प्ल इन टरम्स ऑफ हीलिंग अगर आपकी फिश को फर एगापल बेटा ले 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 बेटा की ब्रीडिंग होती है काफी अग्रेसिव ब्रीडिंग का प्रोसीजर है उनका मेल फीमेल फाइट करते हैं मेल मोस्ली फीमेल को डामेज कर देता है उसके फिन देमेज दो जाते है तो यह जो टैनिन है यह बैक्टीरिया खतम करता है यह जो उनके वूंड होते हैं उनको हील करता है तो यह एक तरह की बहुत ही फायदे वाली चीज है यही रीजन है कुछ लोग अचीव करते हैं अपना इंवाइरोंट ऐसा बनाते हैं तो आप इसको अगर खतम ना करें थोड जादा वाटर चेंज भी ना करें कि आपके पानी की केमेस्ट्री गड़ बढ़ हो जाए धीरे धीरे करें यह अपने आप एक प्रोसीजर है जो एक महीने होगा ही होगा मैंने बहुत लोगो को सलूशन देते वे सुना है कि आप ब्लीच यूस करो यह बहुत एफेक्टिव अब ब्लीच डालोगे तो ब्लीच से जो है अलगी भी खतम हो जाती है आपका टैनिन भी जाएगा वुड में जितने बैक्टिरिया है खतम हो जाएंगे यह फैक्ट है लेकिन मैं फिर भी सजेस्ट नहीं करूंगा क्योंकि ब्लीच के अंदर क्लोरीन होता है ठीक है खतम कर देगा तो नैचरल तरीके से हटाएं नहीं पसंदो तो जो मैंने ड्रिपुट का वीडियो बनाया था कि यह लकडी जो लगाई है मैंने उसको बॉइल करें आप एक दो बार बॉइल करेंगे उससे भी इसके पैटोजन मर जाएंगे ब्लीच से भी मरेंगे और बॉ यूज करना है नहीं कुछ यूज करना है यह यूजली हम लोग क्या गरते हैं कि जलनी से भी से धोया और उसको एक दो बार पानी से वाश करके आपने अपने वापस एक्वेरियम में डाल दिया तो यह हामफुल है क्योंकि जो वॉड्ड होती है उनका यह नेचर होता है कि यह सारे जो इस तरह के ब्लीश वगरा हो गया इसको अब्जॉफ कर लेती है कुई भी केमिकल वगरा होता है यह वोड्स होती है इनकी प्रापर्टीज नहीं होती है कि इस तरह के egg को अपने अंदर अप अब्सॉफ कर लेती है और अगर आप मैं से काईज penis नहीं किया डा क्लोरीन की तरह है तो ऐसी चीज़ यूज़ करणे को ज़रूरत नहीं है क्योंकि जो टैनिल है वो बिल्कुल भी हांफुल नहीं है एक positive side है उसका positive है आपकी मचलियों के लिए यूसफुल है आपके मचलियों के लिए आप ब्रीट कर रहे हो तो आप चाहोगे ऐसा हो आपके साथ थोड़ा था पानी आप सॉफ्ट करना चाहोगे एसेटिक करोगे पी-एच लोवर करोगे जो इस से होता है तो आपको इसे खतम चाते हो खतम हो तो natural तरीके से हो खुद से नहीं करें क्योंकि bleach is very harmful आपके पानी में release होगा आप कभी कभी गल्दी से हम लोग सही तरीके से साफ नहीं करते है थोड़ा था एक दो बार रब कर लिया वो काफी नहीं होता है इसलिए कहा जाता है कि जो expert होते हैं उन्हें पता है वो कुछ दिन 10-15 दिन लकडी को पानी के बाहर रखेंगे धूप में सुखा देंगे अगर आप इस चब चीजों के लिए ready है तो बिल्कुल use करिए ये भी एक तरीका है लेकिन आम तोर पर लोग करते नहीं है मैं खुद भी नहीं करता हूँ इतना वेट नहीं कर पाऊँगा मुझे अगर set करना है तो मैं जल्दी से जल्दी करूँगा तो और मुझे जरुवत भी नहीं है क्या है मैं हाफते में आप देख ले करें चैनल को सब्सक्राइब करें काफी इंट्रेस्टिंग प्रोजेक्ट है मेरा मॉंसर टैंक अंदर आ चुका है डिसकस टैंक रेडी है थोड़ा शफलिंग करूंगा भी चेंज़ करूंगा तो इन सब को देखने के लिए आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा और बेल आइकन को दमाना पड़ेगा और एक और इंपोर्टन मेसेज है कि अगर वीडियो अच्छा ना लगा हो तो प्लीज डिसलाइक तो करेंगे करते हैं कुछ लोग लेकिन साथी साथ कमेंट भी कर दें कि क्या पसंद नहीं आया है कुछ गलत इंफरमेशन लगी हो या कोई और बात पसंद ना आई हो तो बताएं कि मैं उसको इंप्रूव कर सकूँ नेक्स ताइम मैं उस चीजों का ध्यान रखूँ और मैं कुछ सीख सकूँ बिकाज यह वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि आप लोग के कमेंट के जरीए मैं भी कुछ सीख हूँ और मेरी कुछ नॉलेज आप तक पहुचे तो चलिए अगले वीडियो मिलते हैं टेक क्यार और हैव अगुद दे